चलिए आज बनाते हैं मटर का पराठा। तो नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका। तो ये ठंडी का वीडियो क्लिप किया है मैंने, जो भी है, लेकिन इसे मैं अपलोड कर रही हूँ इस समय, इस टाइम गर्मी में। इसके लिए आप सभी को मैं, आप सभी से मैं सॉरी चाहती हूँ। तो दोस्तों, सबसे पहले कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में ऑयल डालेंगे। ऑयल डालने के बाद उसमें हींग डालेंगे और हींग डालने के उसके बाद जो मैंने ये मटर और आलू मिला के पहले से धो के इसको काट के अच्छे से धो लिया है, पानी इसका नहीं रख दी हूँ ताकि इसका पानी अच्छे से अलग हो जाए, सूख जाए। तो इसमें अदरक, लहसुन और जीरे का जो पेस्ट बना के वो पहले से रख ली हूँ, वो डालेंगे, फिर हल्दी डालेंगे और उसके बाद से इसको अच्छे से भूनेंगे। और इधर अपना आटा भी लगा लेंगे। आटे में बस सिंपल अजवाइन और नमक डाल के एक सॉफ्ट डो तैयार करना है फ्रेंड्स। तो सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। तो डो हमारा रेडी हो चुका है और इधर देखते हैं सब्जी का क्या हाल चाल है। तो सब्जी भी हमारी जो इसके हमें मटर का पराठा बस इसी तरह से बनाना है। जो इसमें मसाला है वो स्पेशल है, उसके मसाले से अच्छी तरह से इसको भूनेंगे सॉफ्ट होने तक और उसके साथ ये पक भी जाएँगे और इसका जो मसाला है वो भी सुनहरा मतलब भुन जाएगा। और जब भुनने के बाद अपना एक मैसर लेंगे, तो मेरे पास तो बस यही है, तो इसको अच्छे से मैश करेंगे। मैश करने के बाद आप देखिए इस तरह से मतलब मैश हो चुका है। आप इधर अपना तवा रखेंगे, तवा लेंगे, बस एक गहरा सा इस तरह से बना लेंगे, जो कि हम सब गृहिणियाँ जानते ही हैं बनाने के लिए। तो जो बिगनर है मैं उनके लिए बता रही हूँ। तो ऐसे बना के एक लड्डू जैसे बनाएँगे और एक रोटी जैसा बना लेंगे। बनाने के बाद से बस इसको अच्छे से गोल बेल लेंगे और उसके बाद सुनहरा होने तक अच्छे से तवा पे सेक लेंगे और हमारा मटर का पराठा रेडी हो जाएगा। आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत टेस्टी लगता है और ठंड में तो मतलब मज़ा ही आ जाता है इसको खा के। तो देखिए बस रोटी को ऐसे जो रोटी वाला जो पराठा है बस ऐसे उलट पुलट करके अच्छे से इसको सेक लेना है। आप चाहे तो घी से सेकिए, रिफाइंड से सेकिए, ये आपका मतलब अपने ऊपर है, ऑप्शनल है, आपको आपकी मर्ज़ी। अगर घी से पराठा सेका जाए तो और भी टेस्टी होता है। तो देखिए मेरा एक पराठा रेडी हो चुका है और इसको सर्व कीजिए सॉस के साथ या अचार के साथ, आपकी मर्ज़ी। तो मैं ऐसे ही सारे पराठे अपने बना लूँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद बिल थोड़ी भी आ रही हो तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा। तो ऐसे सारे पराठे सेक लेंगे और सेकने के बाद से धीरे धीरे धीमी आंच पे ही रहेगा। तो इसको बिल्कुल फुल फ्लेम पे नहीं सेकेंगे, इसको थोड़ा मीडियम फ्लेम पे ही सेकेंगे, वरना जल जाते हैं। और इसको सेकने के बाद सुनहरा होने मतलब सुनहरा होने तक ही इसको बस सेकना है और जलाना नहीं है। और मतलब ऐसे ही अच्छे से फूलेंगे हमारे पराठे। और ऐसे अगर जल जाएँगे तो वो फूलेंगे नहीं। तो एक मीडियम फ्लेम पे ही इसको सेकना है। तो आप देखिए थोड़ा थोड़ा इसके एजेस को जग दबाएँगे किनारे से तो फूल जाएगा। तो ये मतलब फटनी नहीं चाहिए, लेकिन मेरी थोड़ी सी फट गई है तो भी मैं ये बिल्कुल देखिए अच्छे से फूल रहा है, पराठा हमारा फूल गया है। और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, मटर के साथ आप आलू डालिए तो। तो फ्रेंड्स मेरा पराठा ऐसे ही सारे पराठे को रेडी कर लेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ, तब तक के लिए गुड बाय एंड नमस्ते आप सभी को।